Yes, good evening everyone, welcome to the global world. चलिए सभी स्टूडेंट आ गए हैं तो एक बार से मैसेज करिएगा। सेशन को हम लोग यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं। जितने भी स्टूडेंट चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरीके से वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और WhatsApp GROUP में जुड़ने के लिए आप यहाँ पर मैसेज कर सकते हैं 8770803840 पर। यस, क्लास लाइव हो चुकी है तो एक बार से मैसेज करिएगा। सेशन को हम लोग यहाँ पर फिर कंटिन्यू करते हैं। यस, वॉइस वगैरह प्रॉपर है, स्क्रीन वगैरह अच्छे से डिस्प्ले हो रहा है, एक बार से मैसेज करिएगा। चलिए yes, good evening, all clear. सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। यस, मैसेज करिएगा, फटाफट से आंसर करिएगा। संरक्षण हॉटस्पॉट का सर्वश्रेष्ठ वर्णन कैसे किया जा सकता है, मतलब आप हॉटस्पॉट रीजन को कैसे डिफाइन कर सकते हैं। सबसे पहला, स्थानिक जाति की बड़ी संख्या वाले क्षेत्र जो शीघ्रता से गायब हो रहे हैं। सेकंड है क्षेत्र जहां लोग जो है खास तौर पर जैविक विविधता के सक्रिय समर्थक होते हैं। तीसरा है द्वीप जो लोप के उच्च दर अनुभव कर रहे हैं। ऑप्शन नंबर डी है क्षेत्र जहां स्थानीय जाति का प्रतिस्थापन प्रवेशित जाति से किया जा रहा है। ठीक है, yes, good evening, all is well, all clear. चलिए फटाफट से link को शेयर कर दीजिए और आंसर करते जाइए। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है। ईवीएस का MOCK TEST हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने जा रहे हैं। क्या आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा? आंसर नहीं आया अभी तक। चारों ही ऑप्शन आपके सामने है। हॉटस्पॉट रीजन की डेफिनेशन यहाँ पर क्या होती है? अच्छा, मैंने इसके साथ आपको एक चीज़ और पढ़ाई थी, पहले आप इसका आंसर करिए, एक टॉपिक और हम कंप्लीट कर लेते। बी आंसर आ रहा है, एक सेकेंड, बी आंसर यहाँ पर आ रहा है, सी आंसर यहाँ पर आ रहा है, ए आंसर भी आ रहा है। ओके, पॉइंट है इस क्वेश्चन में संरक्षण हॉटस्पॉट का सर्वश्रेष्ठ वर्णन, मतलब कि जहाँ पर हॉटस्पॉट रीजन होते हैं, जहाँ पर हम लोग जितनी भी प्रजाति होती है, चाहे वो फ्लोरा हो गई चाहे वो फोना हो गई, हम लोग उसको क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, हम लोग उसको संरक्षित करते हैं। अब जितने भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहे हैं एक बार चेक करते हैं। क्षेत्र जहां लोग खास तौर पर जैविक विविधता के सक्रिय समर्थक होते हैं, लोगों की बात की गई है, पीपल यहाँ पर लिखा हुआ है, लोगों के बारे में लिखा हुआ है, मतलब इसने मतलब मेरे इलाके में या फिर मेरे आसपास के एरिया में सभी लोग जो है चाहते हैं कि जैव विविधता का समर्थन किया जाए, तो क्या मेरे इलाके को हॉटस्पॉट रीजन घोषित किया जा सकता है? बिल्कुल नहीं किया जा सकता है, राइट। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ लोगों की बात करी गई, स्थान की बात नहीं करी। हमें किसकी बात करनी है? हमें एरिया की बात करनी, हमें फ्लोरा फोना की बात करनी, तो बी तो इनकरेक्ट है। द्वीप जो लोप के उच्च दर अनुभव कर रहा है, मतलब वही एक्सपीरियंस वाली बात हो रही है, एक प्रकार का आइलैंड यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं। क्षेत्र जहाँ स्थानीय जाति का प्रतिस्थापन प्रवेशित किया जा रहा है, नहीं, एक ही आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा जो कि ऑप्शन नंबर वन, स्थानिक जाति की बड़ी संख्या वाले क्षेत्र जो कि शीघ्रता से गायब हो रहे हैं, हॉटस्पॉट रीजन की कैटेगरी में डाले जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर करिएगा। प्रथम एंटीबायोटिक, डी आंसर, डी नहीं हो सकता है। स्थानीय जाति और प्रवेशी जाति की बात वहां पर की जा रही थी, मतलब पुरानी जाति को हटाकर नई जाति, नई प्रजाति को लाया जा रहा है, पुरानी जाति को हटाया जा रहा है, तो ऐसा रिप्लेसमेंट की बात हम लोग नहीं करते हैं ना, राइट। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर करना। प्रथम एंटीबायोटिक का आविष्कार किसने किया था? जैनर ने, फ्लेमिंग ने, लुइस पाश्चर ने, ओपेरिन ने किया था। कल भी इस क्वेश्चन का, इस टाइप का एक क्वेश्चन जो था, चलिए कोई बात नहीं, ठीक है ठीक है। और टू का आंसर करेंगे। हाँ, हमने एक चीज़ पढ़ी थी इन सी टू करके और एक आउट सी टू करके। कितने स्टूडेंट को याद है इन सी टू के बारे में और आउट सी टू के बारे में? सबसे पहला जो ये क्वेश्चन नंबर टू का भी आंसर करते जाना, और जिन्होंने आंसर कर लिया है वो इन सीटू और आउट सीटू के बारे में बताइए। इन सीटू क्या है और आउट सीटू संरक्षण यहाँ पर क्या होता है। प्रथम एंटीबायोटिक का जो आविष्कार है फ्लेमिंग के द्वारा किया गया था, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा किया गया था। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। थ्री की तरफ चलते क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर करना। यस, गुड इवनिंग। थ्री का आंसर करिएगा। टू का आंसर बी सभी का करेक्ट है। राष्ट्रीय उद्यान में किसको सुरक्षा दी जाती है? जंतु जात को, पारिस्थितिकी तंत्र को, केवल पादप जगत को, या दोनों को दी जाती है? हाँ, दो दिन अभी ईवीएस कर लिया ना, कल CDP कर लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी उसके कुछ क्वेश्चन रह गए थे ना, कल ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन ही हुए थे, तो इसी सीरीज को हम लोग फिर से कंटिन्यू कर रहे हैं। वीडियो नहीं दिख रहा है, आप रिफ्रेश करिए एक बार से, आंसर करिएगा। थ्री का आंसर और in situ out situ के बारे में अभी आंसर नहीं आया। इन सीटू जीव को उसी स्थान पर, ओके, और आउट सीटू अपस्थाने। हाँ बिल्कुल, आप नाम हिंदी में बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं, अपस्थाने बोला जाता है, स्थाने और अपस्थाने बोला जाता है। हाँ, नेशनल पार्क एग्जाम्पल बिल्कुल सही है। देखो एक बार पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। इन सीटू हम लोग बोल सकते हैं कि कोई भी ऐसी जाति है उसको उसी स्थान पर संरक्षित करके हम लोग रख रहे हैं। मान लो हमारे यहाँ पर एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है, ठीक है, तो हम लोग उसको कहीं लेकर नहीं जा रहे कि नहीं इसको दूसरे पार्क में ले जाना पड़ेगा, दूसरे शहर में इसको ले जाना पड़ेगा, दूसरे राज्य में ले जाना पड़ेगा, नहीं, वो जहाँ है ना उसके आसपास के इलाके को हमने क्या कर दिया, संरक्षित कर दिया, लाइक पार्क वगैरह, नेशनल पार्क वगैरह बना दिया, वन्य जीव अभ्यारण्य बना दिया, ताकि उसको प्रोटेक्ट किया जा सके, उसका प्रोटेक्ट किया जा सके, उसको संरक्षित किया जा सके। वो इन सीटू होता है। आउट सीटू का मतलब क्या होता है? आउट सीटू का मतलब यहाँ पर होता है कि उसको दूसरे स्थान पर ले जाओ। लाइक आपने देखा होगा कर्नाटक से बहुत सारे शेर जो उसको यहाँ पर लाया गया था, अपने मध्य प्रदेश में लाया गया था, है ना, क्योंकि यहाँ पर बाहर अपने एमपी में उसको अच्छे से संरक्षण हम लोग दे सकते थे, तो वो क्या है, अपस्थानी या फिर आउट सीटू के नाम से उसको जाना जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय उद्यान में कैसी सुरक्षा दी जाती है? केवल जंतु जगत को, फोना को ही देते हैं या पूरा पारिस्थितिकी तंत्र उसके अंदर आ जाता है? डेफिनेटली पूरे पारिस्थितिकी तंत्र में फ्लोरा फोना सब चीज़ें आ जाएगी, केवल फ्लोरा नहीं, केवल फोना नहीं, सभी को मिलेगा। तो संपूर्ण पारिस्थितिकी तंत्र हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं।
बिल्कुल आर्द्र भूमि भी बोल सकते हो। चलिए आंसर करिएगा क्वेश्चन नंबर फोर का। स्वस्थाने अपस्थाने बोलते हैं इसको हिंदी में, इन सीटू आउट सीटू को। बिल्कुल स्व मतलब उसी स्थान पर और अप मतलब कि दूसरे स्थान पर, है ना। प्राकृतिक वातावरण में संरक्षण। चलो क्वेश्चन नंबर फोर, अम्लीय वर्षा का कारण क्या हो सकता है? सीओ टू प्रदूषण होना, धूल का कण होना, एसओ टू व एनओ टू का प्रदूषण होना या ऑटोमोबाइल प्रदूषण की वजह से जो एसिड रेन होती है। एसिड रेन के पीछे का रीजन हम सबको पता है, एसओ टू और एनओ टू पॉल्यूशन यदि हो रहा है, यदि हमारे वातावरण में ये सारी गैसेस और बारिश हो रही है तो वो रेन क्या कहलाएगी? एसिड रेन कहलाएगी। तो करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर की बात हम लोग यहाँ पर कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर दो बार रिपीट हो गया है। निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारतीय गेंडा सर्वाधिक महत्वपूर्ण वन जंतु के नाम से जाना जाता है? गिर, कार्बेट, बांदीपुर, कर्नाटक या काजीरंगा असम वाला? चलिए आंसर करिएगा। यस, फोर का सी। एक और क्वेश्चन नंबर फोर, इसको आप फाइव कंसीडर कर लीजिए, कोई बात नहीं। S O two N O two बिल्कुल करेक्ट है। किस स्थान पर भारतीय गेंडे का सर्वाधिक महत्वपूर्ण वन जंतु है, कहाँ पर है ये? और यस, इसका आंसर क्या आ रहा है? हाँ थोड़ा फास्ट हम लोग कर लेंगे, हो जाएगा, सात बजे तक हो जाएगा कंप्लीट। डी आंसर आ रहा है काजीरंगा का जिम कार्बेट, उत्तराखंड वाला काजीरंगा बिल्कुल करेक्ट है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है यहाँ पर जो एक सिंह वाला भारतीय गेंडा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा असम। ठीक है, तो डी आंसर जो है आपका यहाँ पर गिर गुजरात करेक्ट है। ठीक है, यहाँ पर काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? गुजरात में है। कार्बेट उत्तराखंड, बांदीपुर आपका कर्नाटक। कैडमियम प्रदूषण से कौन सा रोग हो सकता है? यदि आप जो पानी ले रहे हैं उसमें कैडमियम की मात्रा बहुत ही ज़्यादा अधिक है तो मीना माता रोग हो सकता है, ब्लैकफुट रोग हो सकता है, स्केलेटल फ्लोरोसिस यहाँ पर हो सकता है, या फिर इटाई इटाई रोग यहाँ पर हो सकता है। बिल्कुल करेक्ट है, काजीरंगा बिल्कुल करेक्ट है, हाँ बिल्कुल करेक्ट है असम वाला आपका। चलो, कैडमियम प्रदूषण की वजह से कौन सा रोग होता है? हड्डियाँ एकदम से मुड़ जाती है, मतलब जो हमारा पूरा स्केलेटन सिस्टम होता है ना, वो कुछ इस तरीके से हम लोग रहते हैं तो वो पूरा शरीर जो इस तरीके से हमारा झुक जाता है। ठीक है, पैर जो है हमारे इस तरीके के होते हैं तो वो कुछ इस तरीके से हो जाते हैं। ठीक है, पूरे वो ऐसे मुड़ जाते हैं। तो कैडमियम प्रदूषण जो होता है इसकी वजह से इटाई इटाई रोग होता है। और हम लोग किसकी बात करें? इटाई इटाई रोग की ही बात कर रहे हैं कि इसमें हमारा शरीर जो है पूरे तरीके से मुड़ जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिएगा। मधुमक्खी पालन का वास्तविक उत्पाद क्या है? जब आप यहाँ पर बी फार्मिंग या हम लोग बोल सकते हैं एपीकल्चर की बात करते हैं, एपीकल्चर क्या होता है? मधुमक्खी पालन करना। तो इसका वास्तविक उत्पाद, इससे आपको क्या प्राप्त होता है? मधु का मोम यानी कि बी वैक्स प्राप्त होता है, हनी यानी कि शहद प्राप्त होता है। ये दोनों प्राप्त हो सकते हैं, ये दोनों ही प्राप्त नहीं होते। तो आप ऑप्शन नंबर डी को तो वैसे ही गलत कर देंगे क्योंकि आपको पता है हनी तो प्राप्त होता है, क्या मधु मोम बी वैक्स भी मिलता है? डेफिनेटली वैक्स भी मिलता है इससे। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं।
हाँ कोई बात नहीं, अभी आप ये नंबर को कंटिन्यू करिए ना, वो इसीलिए बताया था ताकि दोनों क्वेश्चन के आंसर मुझे सेम टाइम पे शो हो रहे थे। कोई बात नहीं, आप क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कंसीडर कर लो ना। क्वेश्चन नंबर सेवन है राइबोफ्लेविन। देखो हर एक क्लास में विटामिन वाले क्वेश्चन कर रहे हैं, करके ही जाना एग्जाम में। राइबोफ्लेविन ए है, बी टू है, बी ट्वेल्व है, विटामिन सी है, सारे ही नाम आपको पता चल गए अब तो। राइबोफ्लेविन क्या है, या क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया, सेवन का आंसर नहीं आ रहा है। सिक्स में क्या कन्फ्यूजन था, सिक्स में इतना वेरी क्यों कर रहे हैं आंसर। सेवन का सी आ रहा है, बी ट्वेल्व, सेवन का बी, इसमें भी कंफ्यूजन, सेवन का बी सी। राइबोफ्लेविन कहाँ लिखा हुआ है राइबोफ्लेविन, मुझे तो यहाँ पर दिख रहा है राइबोफ्लेविन, तो ये क्या है, ये विटामिन बी टू है। अगर आप बी ट्वेल्व बोल रहे थे तो वो साइनोकोबाल्मिन है, ठीक है, साइनोकोबाल्मिन, साइनोकोबाल्मिन है ये, ठीक है। तो ये कैसे हो सकता है विटामिन बी ट्वेल्व, है ना, विटामिन बी टू राइबोफ्लेविन। जिनका भी अभी गलत हुआ है एक बार से ही पूरे टेबल का स्क्रीनशॉट लो, इसको पूरा याद करना, कल फिर से एक क्वेश्चन आएगा आपका, है ना, चाहे वो CDP का सेशन होगा फिर भी एक क्वेश्चन हम लोग विटामिन का रखेंगे उसके अंदर, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया, कल किसी का गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। कोबाल्मिन के नाम से आप याद रख सकते हो, है ना। ओके, ए आंसर क्यों आ रहा था, विटामिन ए लिखा हुआ है, विटामिन ए का जो केमिकल नेम है रेटिनॉल है। एट का आंसर करिएगा तब तक। जीवाणु जो अधिक नमक वाले अचार में जीवित नहीं रहते, फूड प्रिजर्वेशन टेक्निक का ये क्वेश्चन है। मतलब कुछ ऐसे जीव जिनमें, मतलब कुछ ऐसा पदार्थ जिसमें नमक की मात्रा बहुत अधिक होती है, लाइक अचार की बात कर ले, पिकल की ही बात कर ले, तो इसमें अच्छी मात्रा में नमक डाला जाता है ताकि जीवाणु उत्पन्न न हो। तो इसके पीछे का कारण क्या है, साइंटिफिक रीज़न क्या है, क्यों जीवाणु उत्पन्न नहीं होते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है नमक के कारण जीवाणु में जनन दर जो है वो काफ़ी कम हो जाती है, जीवाणु प्रकाश संश्लेषण के लिए प्रकाश प्राप्ति यहाँ पर नहीं कर पाते हैं, प्लाज्मोलाइसिस के कारण बैक्टीरिया यहाँ पर मर जाते हैं, बैक्टीरिया के जीवित रहने के लिए पदार्थ जो है अचार के अंदर नहीं पाया जाता है। क्या हुआ, थोड़ा कंफ्यूज हो गए थे, कोई बात नहीं। ए आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया। सी आंसर भी है, सी आंसर भी है, CTET दिसंबर, ए आंसर आ रहा है। ए में क्या लिखा था, नमक के कारण जीवाणु में जो जनन दर कम हो जाती है, जनन दर कम हो जाना मतलब जीवाणु उसके ऊपर नहीं पनपेंगे, ऐसा। Salt retard the rate of reproduction of bacteria. जीवाणु देखो ऑप्शन नंबर बी का तो कोई सेंस ही नहीं बनता है, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस हम लोग यहाँ पर कंसीडर नहीं कर रहे। तीसरा है प्लाज्मोलाइसिस के कारण बैक्टीरिया मर जाते, तो सी आंसर जिन्होंने भी किया है वो इस बार करेक्ट है। देखो सी आंसर क्या बोल रहा है, due to plasmolysis bacteria die, मतलब प्लाज्मोलाइसिस की एक प्रोसेस ऐसी होती है जैसे ही आपने नमक डाला तो वहाँ पर सारा पानी जो है वो सोख लेगा, जिसमें बैक्टीरिया जो है यहाँ पर पनप नहीं पाएंगे, मतलब बैक्टीरिया को वो इन्वायरमेंट, वो वातावरण ही नहीं मिल पाएगा कि वो जन्म ले पाए। तो हम लोगों ने उसके जन्म की दर को ही यहाँ पर क्या कर दिया है, खत्म कर दिया। तो प्लाज्मोलाइसिस के कारण बैक्टीरिया यहाँ पर मर जाते हैं। बेसिकली हम लोग जो जीवाणु के जनन के लिए जो स्पेस होती है ना, उस स्पेस को हम लोग यहाँ पर बोलते हैं कि बोल सकते हैं कि छोटा कर देते हैं। वो स्पेस ही उनके लिए नहीं बचती है जहाँ पर वो जन्म ले पाए। ठीक है, तो प्लाज्मोलाइसिस के कारण बैक्टीरिया मर जाते हैं, इज़ द करेक्ट आंसर. ठीक है, हाँ, ए और सी में ही कंफ्यूजन था, बी तो आई थिंक नहीं किया होगा। जीवाणु प्रकाश संश्लेषण के लिए जो है प्रकाश प्राप्त नहीं कर पाते, तो प्रकाश का कोई कनेक्शन नहीं, कौन सा अचार हम लोग दिन भर प्रकाश में रखते हैं, ठीक है, हमारे घर के किचन के अंदर होता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हुआ है सी हुआ। इतनी बार ओके मत लिखिए, आप ब्लॉक हो जाओगे, ठीक है, ऑटोमेटिक आप ब्लॉक हो जाओगे, इतनी बार ओके लिखा है आपने, है ना। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर करिए, यहाँ तक क्लियर है। प्लाज्मोलाइसिस क्या होता है, आप इसका डायग्राम भी देख सकते हैं, इसका हमने साइंस में पढ़ा है आई थिंक नाइन्थ में ये, जैसे कि यहाँ पर कोई सेल हो गया तो उसके अंदर ये पूरे बैक्टीरिया होते हैं, धीरे धीरे इनके बैक्टीरिया का जन्म लेने का जो स्थान है वो धीरे धीरे यहाँ पर कम होता जाता है। पहले इतना छोटा होगा, जैसे जैसे नमक डाला फिर इतना छोटा रह गया और धीरे धीरे वो जन्म ही नहीं ले पाएंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर करिएगा। किसके ब्लॉक होने की आ रही है आज। क्वेश्चन नंबर नाइन, इनमें में से कौन सा पौधा जो है भारत में पागल की दवा के नाम से जाना जाता है? हिंदी में भी इंग्लिश में भी पागल की दवा ही है। सर्पगंधा है, मुलेठी है, इंद्रायन है और हड़जोरी है। चलो आंसर आया क्या? नाइन का डी आंसर आ गया, ए आंसर आ गया है, A answer C answer, confusion है, चलो कोई बात नहीं, इसको अच्छे से समझना। इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर वन है, सर्पगंधा है। अब सर्पगंधा एक प्रकार की औषधि है, इसके कई सारे फायदे होते हैं। सबसे पहले तो इसके पास्ट, इसकी हिस्ट्री की तरफ जाएं तो हमें ये पता है कि इस पौधे का नाम सर्पगंधा क्यों पड़ा, क्योंकि इसकी जो छाल होती है वो कुछ इस तरीके की, इसका आकार भी, वृक्ष का आकार भी कुछ इस तरीके की टहनियाँ होती है, सांप की आकृति की होती है, इस तरीके की दिखाई देती है, तो इसलिए इसको सर्पगंधा बोला जाता है। अब इसका औषधि गुण क्या क्या है? एक तो सबसे पहला जो गुण होता है किसी भी प्रकार के विष को ख़त्म करने के लिए, विष को ख़त्म करने के लिए चाहे वो हमारा स्नैक का हो, सांप का हो, अगर बिच्छू ने डंक मार दिया है तो भी उसको उतारने के लिए सर्पगंधा औषधि यहाँ पर दी जाती है। इसका हर एक भाग, चाहे वो इसकी छाल हो गई, इसकी टहनियाँ हो गई, इसकी पत्तियाँ हो गई, सारी की सारी दवा बनाने में काम आती है। ठीक है, तो सर्पगंधा के ये ये मेन मेन फायदे हो गए। अच्छा, इसको पागल की दवा क्यों बोला जाता है? क्योंकि पुराने समय में क्या होता था, कोई भी व्यक्ति यदि मेंटल हो जाता था, पागल हो जाता था, तो उसको सर्पगंधा दिया जाता था, जिससे उसका जो पागलपन है वो ख़त्म होने लग जाता था। ठीक है, तो ये सर्पगंधा यहाँ पर होगा। ठीक है।
यहाँ तक क्लियर है? हाँ बिल्कुल ठीक हो सकता है, इसके कई सारे फायदे हैं ना। चलो, सर्पगंधा जो पागलपन होता है उसको दूर करने के लिए प्रयोग किया जाता है, तो उसको नॉर्मली अपनी सामान्य भाषा में पागलों की दवा के नाम से भी जाना जाता है। वैसे ही हम लोग बोल सकते हैं विष खत्म करने के काम में आता है। ठीक है, आंसर करिएगा। जलीय प्रदूषण में कौन सा मुख्य कारक यहाँ पर हो सकता है? धुआं हो सकता है, साबुन हो सकता है, औद्योगिक अपशिष्ट हो सकता है, अमोनिया यहाँ पर हो सकता है। हाँ, धासु जी गए, वो उनको हटा दिया चैनल से। हाँ बिल्कुल, कई सारे फायदे हो सकते हैं ना, अपना ब्लड प्रेशर वाला भी फायदा हो सकता है। चलिए, जलीय प्रदूषण में कौन सा मुख्य कारक होता है, मतलब किसकी वजह से वाटर पोल्यूशन यहाँ पर होता है? धुआं, साबुन, औद्योगिक अपशिष्ट या अमोनिया यहाँ पर हो सकता है। कौन सा ट्री इसका, एक सेकेंड, इसका ये कौन सी आपने औषधि लिखी है? दारू गंधा, सर्पगंधा ही लिखा है क्या? नॉर्मल ट्री जैसा ही ट्री होगा इसका। बस इसका हम लोग बोल सकते हैं कि जो टहनियाँ वगैरह होती है, इसका जो छाल का स्ट्रक्चर होता है वो थोड़ी उसमें स्नेक की आपको दिखती है। आप एक बार से गूगल सर्च कर लीजिएगा। टेन का सी आंसर यहाँ पर आ रहा है। डेफिनेटली देखने से ही पता चल रहा है जलीय अपशिष्ट का, जलीय प्रदूषण का जो मुख्य कारण है वो औद्योगिक अपशिष्ट है, इंडस्ट्रियल वेस्ट है। सबसे ज़्यादा जो प्रदूषण है, चाहे आप यूपी में देख लें, गंगा सबसे ज़्यादा प्रदूषित कानपुर और इन्हीं इलाकों से होती है। और सुपोषण में क्या देखा जा सकता है? यूट्रोफिकेशन की प्रोसेस क्या होती है? लवणीय मृदा में होती है, झील में होती है, डेजर्ट में होती है या फिर एग्रीकल्चर में होती है। एक बार जब हम लोग जल चैप्टर पढ़ रहे थे उसमें हमने सारी चीज़ें पढ़ी थी, ब्लूम को पढ़ा था कि ब्लूम आ जाना क्या होता है, उसमें हमने यूट्रोफिकेशन भी देखा था, वाटर टेबल भी देखी थी। पूछ रहे हो या बता रहे हो? नाइन का आंसर क्या था, एक मिनट देख लेते हैं, थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा उसके लिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखिए तब तक। नाइन का आंसर सर्पगंधा था, है ना? हाँ, भर गया उनके पापों का घड़ा, ओके का हो गया। चलिए डी आंसर, सी आंसर, ये क्या कर रहे हो? बी आंसर, ए आंसर, चारों ही आंसर लगा दिया। यूट्रोफिकेशन तो इतना अच्छे से पढ़ा था हमने, पूरा डायग्राम के साथ पढ़ा था, है ना। अभी वो सारी थ्योरी क्लासेस देखने के बाद ही तो हम लोग क्विज कंप्लीट कर रहे हैं। झील आंसर यहाँ पर करेक्ट है। अगर हमने सेवन क्लास में यूट्रोफिकेशन को पढ़ा है तो यूट्रोफिकेशन सुपोषण की प्रक्रिया क्या होती है? आपने नहीं देखा एक झील है, आपने देखा है वो झील पूरी हरी हो गई है, या फिर कोई तालाब वगैरह भी हुआ वो पूरा ऊपर से हरा हो जाता है, उसमें पूरी काई जम जाती है, तो उस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? सुपोषण की प्रक्रिया देखा जाता है। आपने बीओडी का नाम सुना होगा, है ना। हमने यूट्रोफिकेशन के अंदर बीओडी को भी पढ़ा था, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड को भी पढ़ा था। हमने देखा था कि कोई भी एक झील हो गई, अब उसमें पूरा ऊपर में क्या होता है, काई शैवाल यहाँ पर जम जाते हैं। शैवाल जम गए तो इस झील में जितने भी जीव थे जितने भी पानी में रहने वाले जंतु थे अब वो सांस नहीं ले पाएंगे। सांस क्यों नहीं ले पाएंगे? क्योंकि उनको हो गई है ऑक्सीजन की कमी। अगर उनको ऑक्सीजन की कमी हो गई तो उनकी क्या हो जाएगी? मृत्यु हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर जो बीओडी है यानी कि जो ऑक्सीजन का लेवल है वो काफ़ी कम हो चुका है। तो इस प्रक्रिया को क्या बोला जाता है? यूट्रोफिकेशन की प्रोसेस बोला जाता है। यूट्रोफिकेशन की प्रोसेस में क्या होता है, जहाँ पर भी पानी भरा हुआ है, चाहे वो झील हो, तालाब हो, नदी हो, उसमें शैवाल जम जाते हैं, शैवाल और पेड़ पौधे उगना स्टार्ट हो जाते हैं। ठीक है, तो इसकी वजह से क्या होता है, जो पानी में रहने वाले जंतु हैं उनके अंदर ऑक्सीजन की कमी पड़ जाती है। अब आप देखो लवणीय मिट्टी में है ना, ये चीज़ नहीं हो सकती कि पानी के ऊपर काई वगैरह जम गई है, मरुस्थल में बिल्कुल भी नहीं, और कृषि क्षेत्र में तो नहीं होगी। ठीक है, तो एक ही आंसर करेक्ट हो रहा है, ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। I think clear है, कोई डाउट है तो साथ के साथ पूछ लो। एक बात बताओ कि एग्जाम में ईवीएस में क्यों नहीं आएगा? डेफिनेटली साइंस का कुछ क्वेश्चन ऐसे बनेंगे, कुछ टॉपिक ऐसे बनेंगे जो आपके पर्यावरण से संबंधित होंगे, है ना। एग्जैक्ट पूरा साइंस नहीं आएगा कि उसमें आपको इक्वेशन वगैरह दे दी, वैसी वाली साइंस नहीं आएगी, है ना, जिसमें आप वो वैल्यूज़ निकालते हैं ना, M L T minus one, M L T minus two, वैसी वाली भी नहीं आएगी जो ईवीएस को कनेक्ट करती है वो। चलिए ट्वेल्व की तरफ तब तक चल लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या बोल रहा है? अच्छा ट्वेल्व नहीं है, थर्टीन का आंसर करिएगा। यस बिल्कुल रानी अहिरवार जी आप सही बता रहे हैं, बिल्कुल। पाँच मिनट की सेशन की प्ले, अरे यार पाँच मिनट सेशन की प्लेलिस्ट बना रखी है। जब पहला हम लोग कोई भी वीडियो लेकर आते हैं ना तो वो वीडियो आने से पहले प्लेलिस्ट में ऐड कर देते हैं, है ना, तो प्लेलिस्ट तो बनी रखी है पाँच मिनट सेशन की। बंगाल का आतंक, सही बात है बिल्कुल आपकी। ये क्या लिखा है, जियोग्राफी भी आएगा क्या, जो थोड़ा सा ईवीएस में कनेक्ट करेगा। थर्टीन का आंसर आपको करना है, डेयरी पशुओं की जो खाद्य आवश्यकताएं होती है वो क्या होती है, फूड रिक्वायरमेंट्स क्या होती है। पशु को जीवन की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए भोजन की उचित मात्रा में आवश्यकता होती है। पशु को हरी घास एवं सूखा चारा अधिक मात्रा में चाहिए होता है। पशु को संतुलित राशन की आवश्यकता होती है जिसमें समानुपातिक मात्रा में पोषण होता है। अच्छा, ये जो यूट्रोफिकेशन वाला टॉपिक है ना, ये फाइव मिनट सेशन में भी है। फाइव मिनट सेशन आपका ईवीएस का है, है ना, I think Hindi का भी होगा और CDP का तो है ही, CDP साइकोलॉजी का। एडमिट कार्ड नहीं आए। तीसरा है, पशु को संतुलित राशन की आवश्यकता होती है जिसमें समानुपातिक मात्रा में पोषण होता है। पशु पोषण में मोटा चारा मिलता है जिसमें काफ़ी ज़्यादा फाइबर होता है और कम फाइबर वाले पर केंद्रित होता है, लेकिन उसमें प्रोटीन का, अगर कम फाइबर वाला चारा हुआ तो उसमें उच्च मात्रा में हमें प्रोटीन मिलता है या अन्य पोषण की चीज़ें ऐड कर दी जाती है। तो ये जो चारे की जो एक बोल सकते हैं डेफिनेशन जो है, परिभाषा जो है डेयरी पशुओं के लिए, वो कहाँ पर लिखी हुई है? ऑप्शन नंबर डी के अंदर लिखी हुई है। क्लियर है यहाँ तक? फोर्टीन का आंसर करिएगा। यस, सॉल्व कर लेंगे, कंफर्म नहीं है बट टाइम मिलता है तो हम लोग डेफिनेटली कर लेंगे। नक्सीर फूटने पर प्राथमिक उपचार यहाँ पर क्या होता है?
एमपी का पढ़ लेना थोड़ा सा, ये नदियाँ वगैरह। थर्टीन का डी होगा, बिल्कुल करेक्ट है। फोर्टीन का आंसर करिए। हाँ वहीं पढ़ाते थे। चलो, नक्सीर फूटते हैं जिनको नोज से ब्लीडिंग होती है उनका उपचार क्या है? गर्म पानी से उनके चेहरे को धो दें, है ना, हॉट वाटर से उसके चेहरे को धुलवा दें ताकि उसका फेस क्लीन हो जाए। नाक में डालने वाला ड्रॉप इस्तेमाल करें, मतलब ऑल टाइम अपने साथ रखो। सिर को पीछे की ओर करते हुए सीधे बैठ जाएं ताकि एकदम से वो फ्लो ना बने, ठीक है। रक्त को निकालने के लिए नाक को साफ कर लें। करेक्ट आंसर एक ही लग रहा है, ऑप्शन नंबर सी। ये आपकी प्राथमिक उपचार जो होते हैं ना, फर्स्ट एड जिसको बोलते हैं, वहाँ से कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो सी आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिफ्टीन का आंसर करिएगा। फिफ्टीन हमसे क्या बोल रहा है? ये सेशन अच्छा लग रहा है ज़रूर से लाइक करते हुए चलो। निम्नलिखित में से कौन सी विधि संरक्षण के लिए सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को बताती है? संरक्षण के लिए सूक्ष्म जीवों की वृद्धि, मतलब सूक्ष्म जीवों की वृद्धि किसके अंदर होती है? माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ कहाँ पर होती है? जब किण्वन की फर्मिनेशन की प्रोसेस हो रही है, है ना। शराब वगैरह ऐसे ही बनती है, जो जितनी पुरानी होगी वो उतनी ही टेस्ट में लगती है, है ना। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर वन होगा, क्योंकि निर्जलीकरण की प्रोसेस नहीं है, ब्लांचिंग की जो प्रोसेस होती है, विरंजन की जो प्रोसेस उसकी भी बात नहीं कर रहे, और आपूर्तिता तो कनेक्ट भी नहीं कर रहा है, ठीक है। आंसर करिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का। गोबर सूंघा देते, ये लॉजिक मैंने नहीं सुना। सिक्सटीन का आंसर करिएगा। बिजली खराबी के कारण लगने वाली आग को कभी से भी पानी से बुझाने का प्रयास नहीं करना चाहिए। यस राखी गुप्ता जी, मैंने आपका मैसेज देख लिया, अगर जैसे ही टाइम मिलता है I will solve the paper. Sixteen का आंसर करो। बिजली खराबी के कारण आग जो लगी है उसको पानी से मत बुझाना कभी भी, क्योंकि पानी से पूरी वायरिंग आपकी ख़राब हो जाएगी, फिर नए वायर्स आपको ख़रीदने पड़ जाएंगे, है ना। इसके लिए बहुत अधिक पानी की आवश्यकता लगेगी, मतलब बहुत ज़्यादा पानी चाहिएगा। पानी बिजली का अच्छा सुचालक होता है, good conductor of electricity, that's why हमें इसको बुझाएंगे तो और ज़्यादा आग लगने का खतरा, और ज़्यादा आग यहाँ पर भड़क जाएगी, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो टाइम क्यों ख़राब करना अपना। ओके, सभी ने सी आंसर किया, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। तो यदि आपने आग जो है, हम लोग बोल सकते हैं कि अगर आपने आग को पानी से बुझाने का प्रयास किया तो वो और ज़्यादा भड़क जाती है, और ज़्यादा लग जाती है। तो कभी भी ये वाला तरीका नहीं अपनाना है। यहाँ पर आप किसका प्रयोग कर सकते हैं, क्वेश्चन ये भी बना था, आप शुष्क रेत का प्रयोग यहाँ पर कर सकते हैं, जो रेत आती है शुष्क यदि वो है तो उसका प्रयोग कर सकते हैं, उससे जल्दी यहाँ पर बुझ जाएगी। सेवनटीन का आंसर करेंगे। ये भी आपका एक प्राथमिक बोल सकते हैं ना कि सबसे प्राइमरी वे क्या होगा, सबसे पहले आप क्या करेंगे जब तक आपकी फायर ब्रिगेड आती है तब तक आप क्या करेंगे। सेवनटीन का आंसर करना। बैरोग्राफ का प्रयोग किसमें किया जाता है? मृदा सामर्थ्य में, मिट्टी को मापने के लिए, मृदा की जल की क्षमता मापने के लिए, सॉइल का टेम्परेचर मापने के लिए, वायुमंडलीय दाब का निरंतर रिकॉर्ड रखने के लिए। अच्छा एक चीज़ और मुझे बता दो, वाटर टेबल क्या होती है?
वाटर टेबल क्या होती है? हाँ, ऑप्शन नंबर डी के अंदर लिखा हुआ है वायुमंडलीय दाब का निरंतर रिकॉर्ड रखने के लिए, बिल्कुल करेक्ट है। इसी के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? बैरोग्राफ का प्रयोग करते हैं। एटीन का आंसर करिएगा। नहीं, ये अल्टरनेट चलती है CDP और ईवीएस। नहीं, अभी नहीं आए हैं। चलो इसका आंसर करो, एटीन का आंसर करो। मुझे वाटर टेबल के बारे में बताओ, वाटर टेबल क्या है? कल से मैं अपने नोट्स लेकर बैठूंगी, मैं सारे PREVIOUS YEAR के क्वेश्चन पूछूंगी, जो जो भी मैंने आपको पढ़ा है या जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बोला था कि नोट डाउन करके रखना कॉपी में, रिवाइज करके आना कल से सारी चीज़ें, ठीक है। कहीं से भी कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे। ओके, चलो राकेश कक्षा पाँच पर्यावरण विज्ञान शिक्षक के द्वारा दिए गए कार्य को समय से प्रस्तुत नहीं कर पाता है तो सबसे उपयुक्त सुधारात्मक उपाय यहाँ पर क्या हो सकता है? अच्छा, वाटर टेबल का भी ऑप्शन चाहिए और top layer of soil. Admit card वाले रुक जाओ ना, अभी नहीं आता है, आएगा तो आपको चैनल पे अपडेट कर देंगे। चलो कोई बात नहीं, आ, आया नहीं रहा, आंसर नहीं आ रहा है। फर्स्ट लेयर ऑफ सॉइल नहीं था, फर्स्ट लेयर ऑफ हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। वाटर टेबल क्या होती है, हमारी जो अर्थ की लेयर होती है ना, उसमें सबसे पहले जो आपका पानी निकलता है ना, सबसे ऊपर की सतह, लाइक हम लोग जहाँ बैठे हुए हैं ज़मीन पर, जहाँ सबसे पहले पानी आपको मिलता है ना ऊपरी लेयर पर, उसको वाटर टेबल यहाँ पर बोला जा सकता है, ठीक है। हाँ, वाटर टेबल मैंने आपको अभी बताया कि हम लोग यहाँ अर्थ है, मतलब इस सतह पर हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं, जब जहाँ पर आपको सबसे पहले पानी मिलता है ना, मतलब सबसे ऊपरी सतह पर जो पानी रहेगा उसको क्या बोला जाएगा, वाटर टेबल यहाँ पर बोला जाएगा, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। एटीन का आंसर क्या आ रहा है, एटीन का आंसर सी आ रहा है। उसके अनियमितताओं के कारणों को जानकर उसे सही मार्गदर्शन देना यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। देखो ये वाला इनकरेक्ट है, ये इनकरेक्ट है, और माता पिता वो पेरेंट्स मीटिंग में उसकी कंप्लेंट डाल देना। नाइनटीन का आंसर करिएगा। ईवीएस के नोट्स लेने के लिए आप एक बार से मैसेज करेंगे 8770803840 पर। नाइनटीन का आंसर करो फटाफट, थोड़ा फास्ट हम लोग करेंगे। PARYAVARAN ADHYAAN शिक्षण में खेल विधि सिखाने की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, मतलब खेल विधि सिखाने की दृष्टि से बच्चों को लर्न करवाना है, बच्चों को अधिगम करवाना है तो खेल विधि का प्रयोग करिए, क्योंकि ये सरल होती है, खेल खेल में सीख जाते हैं, स्वतंत्र वातावरण का निर्माण होता है, बालक में अन्य गुणों का विकास यहाँ पर हो सकता है। चलो फटाफट से मुझे इस, इसका आंसर करो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का। ऐप पे ऐप पर नहीं लगेगा ईवीएस का टेस्ट, तो वो वन फिफ्टी नंबर का एक साथ आएगा। नाइनटीन का आंसर यहाँ पर बी आ रहा है, डी आ रहा है, सी आ रहा है। PARYAVARAN ADHYAAN में खेल विधि सिखाने की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इससे क्या होगा, व्यवहार में सरल इनकरेक्ट है, या तो खेल खेल में बहुत कुछ बच्चा यहाँ पर सीख जाएगा, या स्वतंत्र वातावरण का निर्माण यहाँ पर होगा। क्या आंसर इसका हम लोग यहाँ पर लगा सकते हैं? B and C again confusion है। बालक खेल खेल में यहाँ पर प्राइमरी लेवल पर बहुत सारी चीज़ों को लर्न कर लेता है, तो बी आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ऐसी कुछ और क्वेश्चन को हम लोग करेंगे। ट्वेंटी का आंसर करिएगा। ट्वेंटी हमसे ये बोल रहा है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में आशुचित उपकरणों का निर्माण कराया जाता है। इन उपकरणों का निर्माण बालक में निम्न में से किस प्रकार का विकास यहाँ पर करता है? चलिए फटाफट से आंसर करिएगा। कल के टेस्ट में मैंने उसके बाद चेक नहीं किए सारे से। हाँ हो सकता है ना आपको सारे ही ऑप्शन सही लगे, कोई दिक्कत नहीं, बट आपको सबसे बेस्ट ऑप्शन निकालना होता है। इसने क्या पूछा है कि पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में आशुचित जो उपकरण होते हैं, अच्छा पहले आशुचित उपकरण का देखना है कि डेफिनेशन क्या होती है, आशुचित उपकरण क्या होते हैं जिनको इंग्लिश वाले पढ़ते हैं। तो आशुचित उपकरण होते हैं अनुपयोगी, जिनका कोई काम नहीं होता है, लाइक प्लास्टिक हो गया, पुराने रद्दी पेपर्स हो गए, या कोई भी सामग्री हो गई जिसको हम लोग रीयूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग रिसाइकल यहाँ पर कर सकते हैं, रीयूज़ यहाँ पर कर सकते हैं, उनको अनुपयोगी जो सामान होते हैं उसको हिंदी में आशुचित उपकरण यहाँ पर बोला जा सकता है, ठीक है। अब क्वेश्चन पर आ जाते हैं। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण में आशोचित जो उपकरण है इनका निर्माण करवाया जाता है, ठीक है। इन उपकरणों का निर्माण बालक में से निम्नलिखित में से किस गुण का उपास विकास करता है, ठीक है, किसका विकास करने के लिए प्रयोग किया जाता है। बी आंसर यहाँ पर आ बी ज़्यादा करेक्ट लग रहा है ना इसका, इसका आंसर करो ट्वेंटी का, ट्वेंटी का बी आंसर आ रहा है सर्जना। हाँ डेफिनेटली हमने देखा था इसके अंदर कि क्रिएटिविटी बच्चे की यहाँ पर निर्मित होती है, ठीक है। देखो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा बहुत कम खर्च लग रहा है, सृजनात्मकता और रचनात्मकता जो अभिवृत्ति होती है बच्चे का एक एटीट्यूड होता है वो यहाँ पर बिल्ड होता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इन चारों में से क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा कि हाँ इससे बच्चा क्रिएटिव हो जाएगा। चलो ट्वेंटी वन का आंसर करिएगा तब तक, क्रिएटिव बॉय, ठीक है। चलो ट्वेंटी वन को देखो, क्यों बफरिंग डाल रहे हो, बफरिंग हो रही है क्या? ट्वेंटी वन क्या बोल रहा है, पर्यावरण अध्ययन के संबंध में सही कथन क्या है, या मैं पर्यावरण के संरक्षण, संवर्धन एवं सुधार की समझ देता है, या मनुष्य एवं प्रकृति के बीच में संबंध बताता है। पर्यावरण अध्ययन एक बहुशास्त्र, यस बहुशास्त्रीय, हाँ। <laughs> ट्वेंटी वन का आंसर करिएगा तब तक। ट्वेंटी वन का आंसर यहाँ पर क्या होगा, डी आंसर आ रहा है। डेफिनेटली तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर आपके बिल्कुल करेक्ट है, तीनों की तीनों चीज़ें पर्यावरण अध्ययन को लेकर बिल्कुल करेक्ट है। ट्वेंटी टू का आंसर करो। जब कभी हम छात्रों के समक्ष बहुत से तथ्य, उदाहरण या वस्तुएं फिर हम लोग बोल रहे हैं इसका निष्कर्ष निकालिए, है ना, तो ये कौन सी विधि है, ये तो आगमन विधि है। कैसे आंसर करें, डी नहीं होगा ना। संश्लेषण में आप लोग क्या करते हैं, सिंथेसाइज करते हैं चीज़ों को। यहाँ पर क्या हो रहा है, पहले उदाहरण दिए गए, फिर हम लोग एक फाइनल कंक्लूजन तक पहुँच रहे हैं, मतलब उसका सार क्या निकला उसको जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये आगमन विधि में होता है, पहले उदाहरण होते हैं उसके बाद उसका एक लॉजिक क्या बना वो जानने की कोशिश करते हैं। इस थोड़ा थोड़ा बफरिंग हो रहा होगा। ट्वेंटी थ्री का आंसर करो तब तक, बस आंसर दिख जाना चाहिए आपको, है ना।
चलिए इसका आंसर क्या होगा ट्वेंटी थ्री का? निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर PARYAVARAN ADHYAAN का उद्देश्य नहीं होगा? ट्वेंटी थ्री का डी आंसर यहाँ पर आ रहा है, ट्वेंटी थ्री का डी आंसर। डी मतलब बच्चों पर आकलन के लिए शब्दावली परिभाषाओं का दोष डालना, बोझ डाल देना, बिल्कुल करेक्ट है। बाकी सारी चीज़ें देखो, सरोकार रखने की बात हो रही है, आत्मसात करने की बात हो रही है, उत्सुकता एक्साइटेड बच्चों को क्यूरियस वाली बात हो रही है, संज्ञानात्मक कॉग्निटिव स्किल्स की बात यहाँ पर की जा रही है, लेकिन बच्चों को एक रोट लर्निंग वाली बात हम लोग नहीं करते हैं। तो डी आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी फोर का आंसर करिएगा। ट्वेंटी फोर हमसे पूछ रहा है पर्यावरण का स्वरूप मूलतः कैसा होता है, जैविक, अजैविक, प्रतिजैविक यानी कि एंटीबायोटिक यानी कि एंटीबायोटिक, एक और दो दोनों। नहीं, उसमें ऐसा हुआ था ना, डे के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन को बंद नहीं किया था, उसमें साथ आपका फाइव डेज वाला साइकिल चल रहा था ना, तो साइकिल को आपको कंटिन्यू करना था टिल योर एग्जाम, है ना। Thank you. चलिए ट्वेंटी फोर का आंसर करिए। ट्वेंटी फोर हमसे ये बोल रहा है पर्यावरण का स्वरूप मूलतः कैसा होता है, जैविक अजैविक दोनों ही होता है, यानी कि ऊपर, ऊपर के जो ऑप्शन है उक्त एक और दो दोनों, जैविक और अजैविक, बायोटिक और अबायोटिक होता है। ट्वेंटी फाइव का आंसर करो। ट्वेंटी फाइव बोल रहा है PARYAVARAN ADHYAAN शिक्षा का उद्देश्य क्या होता है, ज्ञानात्मक पक्ष, क्रियात्मक पक्ष, भावात्मक पक्ष। ट्वेंटी थ्री को देखा, एक सेकेंड, पर्यावरण का उद्देश्य नहीं है, हाँ हाँ राइट राइट, पहले इसका आंसर करो, वापस हम लोग ट्वेंटी थ्री पर चल रहे हैं, उसमें न दिया हुआ था, एक सेकेंड। ट्वेंटी फाइव का आंसर डी आ रहा है। हाँ डेफिनेटली ब्लूम की टेक्सानोमी यदि हम लोगों ने पढ़ी है तो कॉग्निटिव डोमेन का डेवलप करना, साइकोमोटर डोमेन विकसित करना और एक अफेक्टिव डोमेन जो होता है उसमें सारी चीज़ें आ जाती है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा डी होगा। एक मिनट ट्वेंटी थ्री को देख लेते हैं। ट्वेंटी थ्री में दिया था जीवन और पर्यावरण से सरोकार रखने वाले मूल्यों को आत्मसात नहीं करना, जबकि हम लोग आत्मसात करते हैं तो इसका ये वाला ऑप्शन आप कट कर देना यहाँ पर, क्योंकि न वाली चीज़ नहीं है, है ना। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हम लोग मान रहे हैं कि ये जो बोझ वाला ये कम्प्लीटली यहाँ पर रॉन्ग है और ये यहाँ पर इस न को नहीं होना था, ठीक है, क्योंकि जीवन से रियल लाइफ एक्सपीरियंस की तो बात हम लोग करते ही हैं, ठीक है, तो ये न नहीं होगा यहाँ पर, या फिर अगर आंसर देखोगे तो ये भी करेक्ट है और ये भी करेक्ट है, दोनों ही करेक्ट है, दोनों ही चीज़ें उद्देश्य नहीं आता है, उद्देश्य में ये चीज़ें नहीं आएगा। यस थैंक यू। चलिए ट्वेंटी फोर हो गया, ट्वेंटी फाइव भी हो गया, ट्वेंटी नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लो, नंबर थोड़े से आगे पीछे हो रहे हैं। फ्रॉबेल ने प्राथमिक स्तर पर किस शिक्षण विधि को अधिक बल दिया था? फ्रॉबेल की विधि कौन सी है? फ्रॉबेल ने कौन सी विधि बनाई है? हाँ डेफिनेटली इसमें दो ऑप्शन नेगेटिव थे, ए और डी दोनों आपके करेक्ट हो जाएंगे, या ऊपर से आप जो न लिखा हुआ था ना नॉट वाला उसको हटा देना, ए एंड डी बोथ। हाँ three H formula Bloom taxonomy. Twenty four का आंसर करिएगा। हाँ चलो जो भी नंबर्स आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप आंसर कर दो।
डी आंसर आ रहा है, बिल्कुल करेक्ट है। खेल विधि की बात यहाँ पर करिए। किलपैट्रिक ने कौन सी विधि बताई है? खेल विधि। खेल विधि तो फ्रॉबेल ने बताई है। रोल प्ले, ह्यूरिस्टिक मेथड या फिर परियोजना विधि, प्रोजेक्ट मेथड। तो किलपैट्रिक के द्वारा कौन सी मेथड बताई गई? किलपैट्रिक के द्वारा परियोजना विधि को बताया गया है। ठीक है, ट्वेंटी सिक्स का आंसर करना है। खेल स्वेच्छा से आत्मसंयम की एक प्रक्रिया है, यह परिभाषा किसने दी है? खेल स्वेच्छा से आत्मसंयम की एक प्रक्रिया होती है, ये वाली बात, खेल वाली बात, गेम वाली बात यहाँ पर किसने करी है? हाँ, किलपैट्रिक वाला भी सही हुआ है और फ्रॉबेल खेल वाला भी बिल्कुल सही हुआ है। ये किसी भी सब्जेक्ट में आपका क्वेश्चन बन सकता है ना, ओनली CDP में नहीं। ट्वेंटी सिक्स का आंसर ट्वेंटी, हाँ चलो जो भी नंबर आप बता रहे हो परियोजना उसका बिल्कुल करेक्ट हुआ है। इसका आंसर आ रहा है फ्रोबेल, नहीं सी आंसर किसी ने किया है तो वो करेक्ट है। यहाँ पर एक दो स्टूडेंट ने किया है। ये डेफिनेशन है स्टर्न की। स्टर्न का CDP का चैप्टर वन यदि आप पढ़ेंगे तो उसमें भी खेल वाली जो डेफिनेशन है वो स्टर्न ने ही दी है, क्योंकि मुझे कुछ ऐसा याद है कि स्टर्न का हमने बोला था कि ऐसे याद कर लेना कि स्टर्न एक टाइप का गेम हो सकता है, क्योंकि उन्होंने गेम से रिलेटेड यानी कि खेल से रिलेटेड एक डेफिनेशन दी थी। वह डेफिनेशन यही है, तो स्टर्न यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। ये डेफिनेशन किसकी है? स्टर्न की है। ट्वेंटी सेवन का आंसर करिए। क्यों खेल और योग पर टॉपिक पर क्विज करी तो थी। नेक्स्ट है रोल प्ले विधि के मूल भाव क्या होते हैं? रोल प्ले विधि क्यों करवाई जाती है? भूमिका निर्वाह क्यों करवाया जाता है? ताकि वास्तविक और सामाजिक भूमिका निभाने के लिए थिएटर में एकांकी करना, हम्म, नेता की भूमिका निभाना, अध्यापक की भूमिका निभाना। इसका आंसर क्या होगा? चलो twenty seven is on your screen. A answer बिल्कुल करेक्ट बात है। वास्तविक और सामाजिक भूमिका निभाने के लिए रोल प्ले विधि यहाँ पर करवाई जाती है। चलिए ट्वेंटी एट का आंसर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन को देख लो। PARYAVARAN ADHYAAN के शिक्षण में ह्यूरिस्टिक विधि क्या होती है? जो हमारी बोलते हैं ना ह्यूरिस्टिक मेथड, खोज विधि, वो क्या करती है? बालकों को अनुसंधानकर्ता की स्थिति में रखा जाता है, एज अ रिसर्चर उनको कंसीडर किया जाता है। बालक व अध्यापक मिलकर योजना बनाते हैं, पाठ्यक्रम को सरलता से कठिनता के क्रम में ले जाते हैं। हाँ, बालक, श्रोता, अध्यापक, वक्ता यहाँ पर हो सकते हैं। ये आंसर आ रहा है, बिल्कुल करेक्ट बात है। बालकों को अनुसंधानकर्ता की स्थिति में यहाँ पर रखा जाता है, तो ऑप्शन नंबर वन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। थर्टी का आंसर करिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी, हाँ स्टर्न सभी प्रकार का खेल खेलता है, बिल्कुल करेक्ट बात है। प्रयोग प्रदर्शन विधि प्राथमिक कक्षा में पर्यावरण शिक्षण की सबसे अच्छी विधि मानी जाती है, क्योंकि इससे हमारे धन की बचत हो जाती है, सस्ते उपकरणों का प्रयोग किया जाता है, बालकों को निरीक्षण के समान अवसर यहाँ पर प्राप्त होते हैं, बालक व अध्यापक दोनों ही सक्रिय होते हैं। थर्टी का आंसर करिएगा।
ट्वेंटी, हाँ थर्टी का आंसर क्या होगा? प्रयोग प्रदर्शन विधि प्राथमिक कक्षा में पर्यावरण शिक्षण की विधि, मतलब बच्चों को आप प्रयोग दिखाइए, उनको प्रदर्शित करिए। इसमें क्या होगा? धन की बचत, सस्ते उपकरण तो वैसे ही नेगेटिव हो गया है ना। अच्छी विधि क्यों मानी जाती है? क्योंकि बालकों को निरीक्षण के समान अवसर प्राप्त होंगे या बालक व अध्यापक दोनों ही यहाँ पर सक्रिय रहेंगे। क्या आंसर हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी का करेक्ट करके आएंगे यहाँ पर? चलो थर्टी का डी सी दोनों में ही कंफ्यूजन है। बालक व अध्यापक दोनों ही सक्रिय रहेंगे, ये ज़्यादा यहाँ पर करेक्ट है, क्योंकि देखो यहाँ पर पूछा गया प्राइमरी कक्षाओं में, प्राइमरी क्लासेस में बच्चों को लैब में ले जाकर प्रयोग नहीं करवाया जाता है, उनको जस्ट दिखाया जाता है, ठीक है। तो बच्चा यहाँ पर क्या करेगा, बालक भी सक्रिय रहेगा और अध्यापक भी एज अ एक्टिव लर्नर की तरह यहाँ पर, या बच्चा जो एक्टिव लर्नर की तरह पार्टिसिपेट करेगा और टीचर भी उसको एक्टिवली यहाँ पर टीच कर पाएगा। तो डी ज़्यादा हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पर करेक्ट होगा। थर्टी वन का आंसर करिएगा। यस, किसका एक्सप्लेनेशन? हाँ बिल्कुल, सेशन अच्छा लग रहा है तो आप ज़रूर से लाइक करिए। थर्टी वन ये बोल रहा है, आप छात्रों को विद्यालय से बाहर के जीवन के बारे में प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त कराने के लिए एक सहशैक्षिक कार्यक्रम को उपयोगी समझेंगे। को करिकुलर एक्टिविटीज़ यहाँ पर क्या हो सकती है? देखो सी और डी में से बोला था तो हमने माना डी ज़्यादा करेक्ट है। सहशैक्षिक जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ होती है उसमें भ्रमण मतलब विजिट करवाना, समाज सेवा कार्य, खेलकूद प्रतियोगिता, छात्र परिषद का गठन करना। प्रत्यक्ष अनुभव करवाने के लिए आपको ये तो आप करोगे नहीं, समाज सेवा कार्य में डालने की बजाय आप लोग क्या करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा उसको भ्रमण करवाओगे, विजिट करवाओगे। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। थर्टी टू को देखना आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन। PAryavaran ADHYAAN विषय के अंतर्गत खेत खलियान, पंचायत, डाकघर हो गए, मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर हो गए, संबंधित विषय के बारे में छात्रों को सिखाया जाता है। आपने देखा होगा बच्चों को ट्रेन के टिकट की पूरी जानकारी दी जाती है, सारी डिटेल्स बताई जाती है। इस हेतु आप जिस अध्यापन विधि को सर्वाधिक उपयुक्त मानते हैं वह कौन सी है? यस, थर्टी टू, इकाई शिक्षण विधि, स्थान भ्रमण विधि, परिवीक्षित अध्ययन विधि, निर्देशित स्वाध्याय विधि, मतलब इन चीज़ों के बारे में पढ़ाने के लिए टीचर को क्या करना चाहिए? डेफिनेटली हम लोग आंसर तो ऑप्शन नंबर बी कर रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन रियल में हम लोग कोई भी ऐसा नहीं करते हैं। इफ़ अगर पॉसिबल होता है, ये वाली चीज़ पॉसिबल होती है, तो हमें डेफिनेटली यही करवाना चाहिए कि जहाँ पर आप मंदिर के बारे में बता रहे हैं तो बच्चों को वहाँ लेकर जाइए, पोस्ट ऑफिस के बारे में बता रहे हैं तो वहाँ विजिट करवाइए। तो स्थान भ्रमण विधि सबसे बेस्ट मेथड यहाँ पर कंसीडर करी जाती है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। ओके, तो आज के सेशन को यहीं ओवर कर रहे हैं, मिलेंगे हम लोग इलेवन पी एम सेशन में।
इकतीस में से तीन गलत हुए। ओके, ट्वेंटी नाइन। आज तो क्वेश्चन का नंबर भी काफ़ी आगे पीछे हो गया था। हाँ, जितने रॉन्ग हुए उतने बता सकते हैं कि आज सारे राइट रहे। चलो बहुत बढ़िया। यस, थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलेंगे ग्यारह बजे वाले सेशन में।